हाँ जी, ठीक ठाक एक्शन हो रहा है। ग्लोबल स्क्रीन पर अगर देखें तो शो की शुरुआत में आप कह रहे थे सौ, पचास से सौ अंक नीचे ही आपको थ्रू द डे डाउ दिखा है, बिल्कुल वैसे ही एक्शन इस समय हो रहा है। तो नब्बे अंक नीचे डाउ दिख रहा है और करीब नैस्डैक फ्यूचर्स में थोड़ी ज्यादा गिरावट है क्योंकि ऑफकोर्स वहां पर तेजी भी उतनी बड़ी बनी थी, दो परसेंट ऊपर तो फ्राइडे को भी था, बट अदरवाइज कुछ ज्यादा परेशानी वाली ग्लोबल पिक्चर नहीं है। यूरोप की अगर आप बात करें तो बढ़त ही हो रही है, आधे परसेंट तक की बढ़त यूरोप में है। कच्चा तेल 96 के आसपास है, कुछ एक्शन वहां पर नहीं है। रुपया ऑफकोर्स थोड़ा कंसर्निंग है, तीस पैसे मजबूत खुला था, फिलहाल चालीस पैसे कमजोर आपको दिख रहा है, आधे परसेंट की गिरावट रुपए में है इसमें, तो वहां पर थोड़ा एक्शन ज्यादा वॉलेटाइल है, बट अदरवाइज ग्लोबल क्यू स्टेबल है सर।
दीप, मतलब लेवल से लेना है, अठारह हजार तीन सौ के नजदीक आएगा तो खरीदना है, अठारह हजार चार सौ, चार सौ पच्चीस के आसपास आएगा तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करेंगे। व्यू पॉजिटिव साइड पर है लेकिन लेवल से डेटा क्या बता रहे हैं वो बता दूं। डेटा ये कह रहे हैं कि अठारह हजार तीन सौ के नीचे क्लोज होने की संभावना आज नहीं है, तो क्लोजिंग आपको अठारह तीन सौ के ऊपर की मिलेगी।
हम्म।
और उसकी वजह यह है अठारह हजार तीन सौ के पुट पर छियासी लाख शेयर हैं, कॉल्स में छप्पन लाख शेयर हैं। तो जैसे आप अठारह हजार तीन सौ के नजदीक पहुंचेंगे पुट राइटर सपोर्ट देंगे खरीदारी के लिहाज से, कॉल राइटर सपोर्ट देंगे शॉर्ट कवरिंग के लिहाज से। अठारह चार सौ या इकहत्तर लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है जिसमें से चालीस लाख शेयर आज ही जुड़ा है, वो आपके लिए रुकावट का काम करेगा। तो दोनों तरफ पैक कर रखा है, सौ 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 पॉइंट इधर सौ पॉइंट उधर में, मतलब दोनों जगह रेंज पैक करके रखी है अठारह तीन सौ अठारह चार सौ की रेंज में, ठीक है। अब आइए BankNifty, बयालीस हजार ये मेक और ब्रेक लेवल है। या इंटरेस्टिंग कुछ होता दिख रहा है दीप, वो समझिएगा जरा। बयालीस हजार पुट में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है बावन लाख शेयरों का, और बयालीस हजार के कॉल्स में भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है इकतालीस लाख शेयरों का। और अब आप बयालीस हजार एक सौ के ऊपर ट्रेड करें, यानी कि ऑलरेडी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जिस लेवल पर है उससे आप ऊपर कर रहे हैं।
Yes.
इसके साथ साथ बयालीस हजार एक सौ पर कॉल राइटिंग पुट राइटिंग होकर रखिए, तो यानी कि बयालीस हजार बयालीस हजार एक सौ अब बचे हुए समय के लिए बहुत मजबूत सपोर्ट का काम करेगा। संभावना इस बात की पूरी कि आपकी क्लोजिंग आज बयालीस हजार के ऊपर होगी, ठीक है।
हम्म।
ऊपर होकर कितना जा सकती है? सिमिलरली बयालीस हजार एक सौ बयालीस हजार दो सौ की रेंज में भी रुकावट का मामला बहुत है।
ओके।
हाँ, मतलब एकदम पैक करके रखा है दोनों तरफ, मतलब सौ दो सौ पॉइंट अगर BankNifty बढ़ेगा तो वहां रुकावट आ जाएगी, और सौ दो सौ पॉइंट घटेगा तो भी आपको मतलब है ना वहां पर रुकावट आती हुई दिखेगी।
तो भी रुकावट
सो बिल्कुल एकदम डेटा वैसे ही बना के रखे हैं। सो आई थिंक बड़ी तेजी बयालीस तीन सौ पचास पार करने पर होगी, बड़ी मंदी इकतालीस नौ सौ के नीचे आएगी। सो इकतालीस नौ सौ बयालीस हजार खरीदारी की जगह, बयालीस हजार तीन सौ तीन सौ पचास प्रॉफिट बुकिंग करने की जगह। सो यहाँ भी वेट एंड वॉच करें। आज कुछ बड़ा कमाल करने का मूड निफ्टी BankNifty का दिख नहीं रहा डेटा में।
हम्म, दिख नहीं रहा ना, ठीक है,
हाँ, मतलब बजाय कॉल और पुट खरीद के पैसा बनाने के, आ, कॉल और पुट बेच कर टाइम वेस्ट करके पैसा कमाने के मूड में ज्यादा ट्रेडर्स आज नजर आ रहे हैं, ऐसा है जी।
हम्म, करेक्ट, ठीक है। तो।